Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम पफ स्लीव्स बनाना सीखेंगे। तो पफ स्लीव्स बनाने के लिए सबसे इजी तरीका मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले जो है आपको पेपर के ऊपर कटिंग करना है। तो ये स्लीव्स हम ज़्यादातर एल्बो तक बनाते हैं, तो उसके हिसाब से हम 10 इंच पर निशान लगाएंगे। आप चाहे तो 11 इंच पर भी लगा सकते हैं। ये जो है ये हमारा तैयार नाप है, कोई भी मार्जिन हम यहाँ पर ऐड नहीं कर रहे हैं लेंथ के लिए। तो मैंने यहाँ पर 10 इंच पर निशान लगाया है, कोई भी मार्जिन ऐड नहीं किया है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो देखिए सबसे पहले 10 इंच का जो मार्किंग है उसको हम सीधा करेंगे और यहाँ पर देखिए इसी लाइन पर आपका जो स्लीव्स Armhole है उस पर आपको निशान लगाना है। तो मेरा यहाँ पर है 8 इंच, यहाँ पर मैं 8 इंच पर इस तरीके से इसी लाइन के ऊपर निशान लगाऊंगी और 1 इंच यहाँ पर मार्जिन ऐड करेंगे। यहाँ पर आप जितना आपके ब्लाउज़ पर मार्जिन ऐड किया है वही आपको यहाँ पर भी ऐड करना है। मैं यहाँ पर 1 इंच एक्स्ट्रा लूँगी। फिर यहाँ पर 3 इंच पर नीचे की तरफ एक निशान लगाना है और फिर इस निशान को ऊपर से मिलाना है यहाँ से। इसके बाद इस निशान को यहाँ से इस तरीके से मिलाना है और यहाँ पर स्लीव्स का जो शेप होता है वो आपको इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है। तो अब यहाँ पर मोहरी के लिए नीचे की तरफ निशान लगाएंगे। तो मेरा यहाँ पर टोटल है 11 इंच, उसका आधा करके हमें निशान लगाना है जो कि यहाँ पर 5.5 इंच होगा। 5.5 इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर मार्जिन ऐड करना है, 1 या 1.5 इंच का आप मार्जिन लीजिए। तो देखिए यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं कि जब भी आप पफ स्लीव्स बनाने जाओ पहले आप पेपर के ऊपर कटिंग करो, वो ज़्यादा इजी हो जाता है। और यहाँ पर जो लेंथ आप लेंगे, लेंथ पर आप कोई भी मार्जिन ऐड ना करें, जितना भी आप लेंथ तैयार रखना चाहते हैं उसी पर आप निशान लगाएंगे। और यहाँ पर जो है नीचे से हम लाइन को मिला देंगे इस तरीके से और फिर इसे हम कटिंग कर लेंगे। तो अब देखिए मैंने जो यहाँ पर बॉर्डर लिया है उसका चौड़ाई है 2.5 इंच यानी कि 2.5 इंच। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि जितना भी चौड़ा आपका बॉर्डर हो, चाहे 5.5 6 इंच का जितना चौड़ा भी बॉर्डर हो, पहले आप इसे इस तरीके से मेज़र कर लें और जो भी आता है पेपर के ठीक नीचे की तरफ से आपको उसी पर निशान लगाना है। तो मेरा यहाँ पर 2.5 इंच है तो 2.5 इंच पर मैंने निशान लगाया है और स्केल से लाइन को सीधा कर लूँगी इस तरीके से और इसके बाद हम इसे कट करके निकाल लेंगे यहाँ पर इस तरीके से। ये देखिए। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर कपड़ा लिया है, यहाँ से ये ओपन है और मेरे तरफ से जॉइंट है। तो देखिए यहाँ पर हम इस तरीके से पहले कपड़े को फोल्ड करके रखेंगे और इसके बाद जो है पेपर लेंगे, जो कटिंग मैंने अभी अभी किया है, और पेपर का जो सीधा साइड है उसके साथ कपड़े का जो जॉइंट वाला साइड है उससे उससे हम ऐसे मिला कर रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं 1 इंच पर निशान लगाऊंगी, आप चाहे तो 1.5 या 2 इंच पर भी निशान लगा सकते हैं अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा हो तो। तो इससे होता क्या है कि जब भी हम स्लीव्स को जॉइंट करते हैं तो शोल्डर की तरफ से थोड़ा सा फुला हुआ रहता है, तो अगर आपको ज़्यादा फुला हुआ पसंद है तो उसके लिए आप दो इंच तक निशान लगा सकते हैं। अगर आपको कम फुला हुआ चाहिए तो फिर आप डेढ़ या एक इंच पर निशान लगा सकते हैं। तो ये आप अपने कपड़े के हिसाब से लगाइए, जितना भी आपका कपड़ा हो उसके हिसाब से लगाइए। ऊपर की साइड होने के बाद नीचे की तरफ आपको एक इंच रखना है पेपर के बाद, ये आपको एक इंच रखना है, इससे ज़्यादा या कम नहीं। तो देखिए जब हम नीचे से बॉर्डर जॉइंट करेंगे तब हमारा आधा इंच चला जाएगा और जब हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे ब्लाउज़ के साथ तब हमारा आधा इंच चला जाएगा, इसलिए एक इंच रखना है। तो देखिए नीचे से ऊपर तक देखना है कि टोटल कितना इंच आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए मेरा आ रहा है साढ़े नौ इंच। तो यहाँ पर साढ़े नौ इंच सामने भी हम निशान लगा लेंगे इस तरीके से। तीन चार निशान आप लगाइए और लाइन को सीधा कर लीजिए इस तरीके से। इसके बाद देखिए नीचे का जो हमारा एक इंच का मार्जिन है पेपर के हिसाब से हमने इसे इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है। तो अब देखिए यहाँ पर कितना आप प्लेट्स लगाना चाहते हैं स्लीव्स के कपड़े के ऊपर, उसके हिसाब से आपको निशान लगाना है। अगर आप कम प्लेट्स लगाना चाहते हैं, आपके पास कपड़ा ज़्यादा नहीं है, तो उसके लिए आप दो तीन इंच तक भी निशान लगा सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा प्लेट्स लगाना है, पूरे स्लीव्स के ऊपर आपका प्लेट्स ही नज़र आएगा, तो उसके लिए आप साढ़े चार, चार या पाँच इंच तक निशान जो है लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर साढ़े चार इंच तक निशान लगाया है और इस लाइन को सीधा करके आपको मिलाना है। ये देखिए इस तरीके से। अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आप ज़्यादा प्लेट्स लगाइए। अब देखिए यहाँ पर इस तरीके से जो है पेपर को हमें ऐसे मिलाकर रखना है नीचे लाइन से, और इस तरीके से जो है आपको लाइन को मिलाना है। देखिए इस तरीके से मैंने मिलाया है और पेपर को मैंने हटा लिया है और अब यहाँ पर इसे हम कटिंग कर लेंगे। देखिए मैंने कटिंग किस तरीके से मैं करती हूँ। देखिए नीचे का लाइन हम कटिंग नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारा सिलाई मार्जिन है एक इंच का। अब देखिए साढ़े चार इंच का दूरी पर जो निशान मैंने लगाया है वहाँ पर दोनों तरफ ही कट्स लगाना है। इससे ज़्यादा इजी हो जाता है कि जब भी हम स्टिचिंग करेंगे तब हमें पता चलेगा कि कहाँ तक प्लेट्स लगाना है। और देखिए जो बॉर्डर है, बॉर्डर के दोनों तरफ आधा आधा इंच का मार्जिन रखना है। ये देखिए इस तरीके से। तो अब देखिए यहाँ पर कपड़े के हिसाब से अस्तर को भी कटिंग करना है और पहले जो है अस्तर के साथ मैन कपड़े को साइड से सिलाई लगाकर जॉइंट करना है। और यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि मेन कपड़े की जो उल्टी साइड है, रॉन्ग साइड है, उस तरफ अस्तर को रखकर जॉइंट लगाना है। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी कट करके निकाल दिया है मैंने। अब यहाँ पर जो कट हमने दोनों तरफ लगाया था तो इस तरफ भी हमें नीचे और ऊपर कट मिलेगा। वहाँ पर पहले आप चौक से ऐसे निशान लगा लें। अब देखिए हमें बहुत ही इजी हो जाएगा प्लेट्स लगाने में। देखिए यहाँ से हम प्लेट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर आप बहुत ही छोटे छोटे से प्लेट्स लगाइए, कोई भी नोक वाली चीज़ को आप लीजिए और इस तरीके से जो है प्लेट्स लगाइए। यहाँ पर देखिए पहला जो चौक का निशान है वहाँ से आप प्लेट्स लगाना स्टार्ट करें और जो दूसरा चौक का निशान आएगा यानी कि दूसरा जो कट आएगा वहाँ तक आप जो है प्लेट्स लगाइए। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही छोटे छोटे से आप प्लेट्स लगाइए। ये देखिए दूसरा हमारा निशान जो है आ गया है। यहाँ तक ही हम प्लेट्स को लगाएंगे इस तरीके से।
तो एक तरफ हमने प्लेट्स लगा लिया है। अब यहाँ पर हम सेम तरीके से नीचे की तरफ जो है वहाँ पर भी प्लेट्स लगा लेंगे। यहाँ पर स्लीव्स को आप ऐसे घुमा कर लीजिए। तो देखिए नीचे की तरफ भी दो कट्स और दो चौक का निशान जो है मिल जाएगा। इसी के हिसाब से जो है आपको प्लेट्स लगाना है और जिससे बहुत ही इजी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा प्लेट्स लगाने में। तो देखिए इस तरीके से दोनों तरफ प्लेट्स लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे बिल्कुल सेंटर से ऐसे फोल्ड करके रखेंगे और इसके ऊपर जो पेपर का कटिंग है उसको हम ऐसे रखेंगे और अब देखिएगा कि इस तरीके से आपका बिल्कुल बराबर आएगा। यहाँ पर जो है नीचे और ऊपर से ऐसा थोड़ा सा एक्स्ट्रा आएगा, उसे आपको कट नहीं करना है, लेकिन यहाँ पर जो है थोड़ा सा आप पेपर के हिसाब से बराबर कर ले। ये देखिए इस तरीके से, और साइड से अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा आता है तो उसे आप कट करके ठीक कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर जितना चौड़ा बॉर्डर है उसी के हिसाब से अस्तर कटिंग करना है। ये देखिए मैंने अस्तर कटिंग कर लिया है और यहाँ पर अस्तर के साथ हम बॉर्डर को इस तरीके से मिलाकर रखेंगे। बॉर्डर देखिए अस्तर के ऊपर मैंने उल्टा करके रखा है और यहाँ पर जो है मार्जिन जो है आधा इंच का, वहाँ से ही सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो सिलाई लगाने के बाद अस्तर को हम बॉर्डर के पीछे की तरफ ऐसे फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर बॉर्डर के ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर बॉर्डर को इस पार्ट के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर जो आधा इंच का मार्जिन रखा है उसी के हिसाब से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से रखना है और यहाँ पर सिलाई लगाना है। अगर आपको ऊपर से सिलाई लगाने में प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पर आप जो नीचे का पैटर्न है उसे आप उल्टा करके लीजिए, वहाँ पर सिलाई का एक आपको लाइन दिखेगा, वहाँ से भी आप सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए ऊपर से भी लगाइए, जहाँ से भी आपका इजी लगेगा वहाँ से आप लगाइए। इस तरीके से जो है सिलाई लगाना है। सिलाई लगाने के बाद हम इस तरीके से इसे जो है पलट लेंगे। ये देखिए, और यहाँ पर जो है अस्तर को यहाँ पर फोल्ड करना है। देखिए इस तरीके से अस्तर को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर नीचे लाइन दिखेगा आपको, यहाँ पर देखिए आधा इंच का ऊपर से लाइन दिखेगा, उसी लाइन के ऊपर अस्तर को फोल्ड करना है और ऊपर से सिलाई लगाना है। ये देखिए, देखिए इस तरीके से नीचे का बॉर्डर लगाने से बहुत ही अच्छा फिनिशिंग आता है। सिलाई लगाने के बाद इसको बिल्कुल मिडिल से फोल्ड करना है और यहाँ पर जितना एक्स्ट्रा आता है बॉर्डर उसे आप कट करके निकाल दीजिए। यहाँ पर जो है मैं एक पतला वाला लेस लगा लूँगी। आप चाहे तो लेस बिना भी लगा, लेस के बिना भी बना सकते हैं और लेस चाहिए तो लगा भी सकते हैं। यहाँ पर देखिए लेस लगाने से इसका लुक और ज़्यादा अच्छा आ जाता है। यहाँ पर मैंने देखिए ज़्यादा प्लेट्स वाली पफ स्लीव्स बनाई हैं, आप चाहे तो कम प्लेट्स भी लगा सकते हैं। तो देखिए इस स्लीव्स को बनाने से ज़्यादा कपड़ा लगता है, तो इसलिए आप पहले ब्लाउज़ का फ्रंट और बैक पार्ट कटिंग कर लीजिए, उसके बाद आप स्लीव्स को कटिंग कीजिए।
देखिए यहाँ पर हमारा स्लीव्स जो है तैयार हो चुका है। अब जो है स्लीव्स का लेंथ को देखिए कितना हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है, ऊपर से जो है डेढ़ इंच एक्स्ट्रा आ रहा है। तो देखिए डेढ़ इंच एक्स्ट्रा क्यों आएगा, आधा इंच जो है जब हम स्लीव्स को जॉइंट करेंगे तब चला जाएगा, आधा इंच का मार्जिन है और एक इंच एक्स्ट्रा है जो मैंने पहले ही कटिंग के टाइम पर रखा है पफ स्लीव्स बनाने के लिए। जितना भी आप मार्जिन रखेंगे एक डेढ़ या दो इंच का उतना आपका रहेगा, उसे आपको कट करके नहीं निकालना है। तो यहाँ पर देखिए जिस तरीके से नॉर्मल स्लीव्स को जॉइंट करना होता है उसी तरीके से इस स्लीव्स को भी जॉइंट करना है, इसीलिए मैंने आपको नहीं दिखाया है। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूरे ब्लाउज़ को रेडी कर लिया है और पहनने के बाद इसका जो लुक है वो इतना ज़्यादा प्यारा लगता है। देखिए आप भी इस तरीके से इसी स्लीव्स को बनाइए और ये स्लीव्स आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और इसी तरीके की वीडियो देखना आपको पसंद है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए ये जो है इसी ब्लाउज़ का बैक पार्ट है, इसका कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो मैंने मेरे चैनल पर अपलोड किया है और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो देखिए ऊपर एक आई बटन पर लिंक आ रहा है, वहाँ पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और आप मुझे Facebook और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा।